संवैधानिक मांग है कि हम लोग BTET को हम लोग को करवाएं, उसके बाद सेवन फ़ेज़ करवाएं।
2009 में भी यही बात का ज़िक्र है कि साल में कम से कम एक बार राज्य और केंद्र दोनों के स्तर पर एक बार पात्रता परीक्षा होनी चाहिए। कहाँ है सर ये? ये महत्वाकांक्षी नहीं, ये हमारा संवैधानिक मांग है। हम अपनी संवैधानिक मांग मांगेंगे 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 और जब तक मांगेंगे तब तक मांगेंगे जब तक हमारा मांग पूरा होना जाए, चाहे उसके हमको, उसके लिए हमको जो करना पड़े।
चाहे जो कुछ भी हो जाए, यहाँ से हम लोग बिहार सरकार को BTET की मांग को पूर्ति करवा के ही वापस लौटेंगे।
तो बिहार बोर्ड बिहार टेट क्यों है? बिहार टेट को निरस्त कर दिया जाए। अगर वो पाँच साल से टेट नहीं ले रही तो क्या कर रही है बिहार बोर्ड टेट?
नमस्कार, आप BOLE BHARAT देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार की राजधानी Patna में आए दिन लगातार शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन देखने को मिलता है। एसटीईटी वाले, सीटेट वाले तमाम अभ्यर्थी कहीं ना कहीं धरना प्रदर्शन करते हैं। लेकिन अभी हम मौजूद हैं बुद्धा स्मृति पार्क के सामने। यहाँ पर BTET के जो अभ्यर्थी हैं वो अपनी मांगों को लेकर एकजुट हुए हैं। क्या कुछ इनकी मांग है, इनसे बात करके ही जानेंगे। और क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम संतोष कुमार है, हम मधेपुरा से आए हैं।
कहाँ से?
देखिए, बिहार का अगर इतिहास देखा जाए तो जितने बार बिहार में शिक्षक बहाली हुआ है उससे पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा लिया गया है। लेकिन अब की बार एक ऐसा इतिहास बनने जा रहा है कि बिना पात्रता परीक्षा यानी कि BTET का बहाली बिहार सरकार कर रही है, जो कि बिल्कुल अनुचित है। और इसमें लाखों ऐसे बच्चे हैं जो ज़मीन तक बेच करके ज़मीन तक बेच करके डीएलएड, बीएड जो भी है वो मतलब डिग्री लेते हैं, लेकिन वंचित हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं इसके लिए सरकार जिम्मेवारी है, जिम्मेवार होंगे। और हम लोग चाहते हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से सरकार मान जाए, अन्यथा अगर नहीं मानेगी तो हम लोग आंदोलन करेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे, चाहे जो कुछ भी हो जाए। यहाँ से हम लोग बिहार सरकार को BTET की मांग को पूर्ति करवा के ही वापस लौटेंगे।
जरा एक बार इनके इस बैनर पे भी हम नज़र, आपका ध्यान जो है वो आकृष्ट कराना चाहेंगे। बिहार प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा छात्र संघ, बिहार सरकार हाय हाय हमारी मांगे पूरी करो, conduct BTET before seventh phase, यानी सातवें चरण की बहाली से पहले BTET परीक्षा कराई जानी चाहिए। ये तमाम जो है इनकी मांगे इसमें आपको नजर आएगी। 2017 से 22 के बीच लाखों प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जाना चाहिए। कौन से मौके की बात कर रहे हैं?
हम लोग यही मांग कर रहे हैं कि हम लोग को BTET होना चाहिए, हर साल BTET होना चाहिए। सरकार पिछली बार सत्रह में हुआ था, उसके बाद भी तो पाँच साल हुआ, उससे पहले बारह में हुआ।
पिछली बार कब हुआ? उसके उसके बीच में एसटीईटी हुआ,
एस टी टी हुआ, वो प्लस टू वाले के लिए है, हाई स्कूल वाले के, हम लोग के लिए प्राइमरी वालों के लिए, जो हम लोग का एक से आठवीं के लिए हम लोग को संवैधानिक मांग है कि हम लोग BTET को हम लोग को करवाएं, उसके बाद सेवन फ़ेज़ करवाएं।
मतलब एक से आठवीं तक के लिए। बीएड कर लिए आप?
हाँ, बीएड कर लिए हैं।
कब
मेरा उन्नीस इक्कीस सत्र था, इक्कीस में क्लियर हुआ है। तो अभी तक जो साढ़े चार लाख प्लस स्टूडेंट प्रशिक्षित है, सरकार हम लोग को प्रशिक्षित करके वैसे ही रखना चाहते हैं।
मतलब आप लोग का ये कहना है कि हम प्रशिक्षित तो हो गए हैं, लेकिन पात्रता परीक्षा पास नहीं किए हैं तो हम बहाली का जो नियोजन होगा उसमें शामिल नहीं हो पाएँगे।
हाँ। नहीं किए। हाँ, नहीं हो पाएँगे।
और सातवें चरण की बहाली जो है उसके लिए रिक्तियां मांगी गई है, यानी जल्द ही उसको लेकर नोटिफिकेशन आ सकता है।
सरकार।
पास करने की बात नहीं है। सरकार पहले तो जो टेट है, बिहार सरकार का जो टेट होता है उसको तो आयोजित करे तब ना पास या फेल की बात होगी। यहाँ तो आयोजित हुआ ही नहीं तो पास और फेल की बात कहाँ से आ गई? तो सरकार से यही मांग है कि अगर आप पहले कंडक्ट एग्जाम नहीं कीजिएगा तो आप किस आधार पर बहाली लीजिएगा?
नई वैकेंसी बिहार की एग्ज़ाम है ना।
आप नई एक वैकेंसी निकाल रहे हैं, आप बोल रहे हैं कि चलिए हम प्रारंभिक वैकेंसी निकाल रहे हैं, तो निकालने के लिए उसका जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल कीजिए ना। जिस प्रकार छठा चरण का बहाली हुआ उससे पहले आप BTT लिए, तो उसी प्रकार जब सातवां चरण आप कर रहे हैं तो आप अपनी एक जो टेट है उसको तो लेना चाहिए ना। सरकार जो को जो जिम्मेदारी दी गई है वो अपना जिम्मेदारी निर्वहन करे। पास फेल की बात हुआ नहीं।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम आशीष कुमार है।
जैसा कि साफ आप लोग का ये कहना है कि सातवें चरण की बहाली से पहले आप लोग के लिए BTET का एग्जाम का आयोजन कराया जाए ताकि जो प्रा, प्राथमिक जो शिक्षक हैं उनकी भी वो भी उसमें शामिल हो सके।
हाँ।
आप लोग को लगता है कि ऐसा नहीं करने से सीटें खाली रह जाएंगी?
हाँ, ऐसा कर ऐसा अगर नहीं होता है तो सीटेट क्या कहते हैं जो BTET हाँ
सीटें।
निश्चित रूप से खाली रह जाएगी, क्योंकि इससे पहले भी छठा चरण में भी देखा गया कि 50 परसेंट से अधिक सीट खाली खाली रह गया था।
सीट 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 जो है खाली रह जाएगा खाली रह जाएगा इससे पहले।
और इसी तरह से यदि ऐसा नहीं हुआ, BTET का एग्ज़ाम नहीं लिया गया, तो फिर सरकार बहाना बनाएगी कि योग्य अभ्यर्थी नहीं होने के कारण सीटें खाली रह गई। इसीलिए हम सरकार से गुजारिश करेंगे कि BTET एग्ज़ाम ली जाए और 2017 के बाद अभी तक नहीं लिया गया, अब लेना चाहिए।
क्या नाम हुआ आपका?
विवेक कुमार।
क्या कहना?
बिहार सरकार से अनुरोध है या रिक्वेस्ट है, जो समझिए कि 2022 के सातवें चरण से पहले सरकार हर हाल में बिहार टेट कराए। अगर पाँच साल में अगर बिहार टेट नहीं हुआ, अगर मान लीजिए कि सरकार बोली सी टेट सी टेट, अगर मान लीजिए कि तब बिहार बोर्ड बिहार टेट क्यों है, बिहार टेट को निरस्त कर दिया जाए। अगर वो पाँच साल से टेट नहीं ले रही तो क्या कर रही है बिहार बोर्ड? टेट जो बोर्ड है, जो बिहार टेट लेती है वो बोर्ड क्या कर रही है? बोर्ड को निरस्त कर दिया जाए। अन्यथा सातवें चरण से पहले हर हाल में बिहार सरकार टेट का आयोजन हो, जिससे हम लाखों अभ्यर्थी उसमें शामिल हो सके।
अभी अभी आप लोग लगभग सभी लोग बीएड अभी हाल ही में पास किए हैं या कुछ अपीयरिंग होंगे, लेकिन आपको नहीं लगता है कि आप लोग की जो आप महत्वाकांक्षा बढ़ गई कि तुरंत होते ही हमको नौकरी मिल जाए?
जी।
लोग ये भी कहेंगे।
आप आप रिक्तियाँ इकतीस मार्च 2022 तक की मंगवा रहे हैं, क्या हम लोग 2030 का इंतजार कर रहे हैं? जब हम लोग का एज एक्सपायर कर जाएगा तो उसका इंतजार करें क्या? इससे पहले आप बहाली कब दिए थे? 2011 में, फिर 16 में, अब 2022 में दे रहे हैं, क्या फिर आप 2030 का इंतजार करें हम लोग? क्या
मतलब आप लोग को ये लगता है कि आठवें चरण की बहाली कब आएगी इसका कोई अता पता नहीं है।
कोई पता है आज तक के बिहार को कोई बहाली में कोई पता चला है कि कब आएगी बहाली? क्या कोई कैलेंडर है इसका?
क्या नाम है?
सर मेरा नाम आलोक कुमार हुआ। आपने बोला जो आप लोग कुछ ज़्यादा महत्वाकांक्षी नहीं हो रहे हैं, महत्वाकांक्षी इसको क्यों बोलिएगा सर? हम लोग सीधा जान रहे हैं कि हम लोग संवैधानिक मांग है।
जो भी हमारा शिक्षा का अधिकार आर्टिकल है, एनसीटी है, आरटी 2009 है, 2015-16 का हाईकोर्ट का जजमेंट है, और आपको ये सब इतना प्रूफ एनफ है सर, इतना प्रूफ एनफ है, ये बताता है, ये सारे मैं आपको जिक्र करता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। पंद्रह सोलह का केस में हाईकोर्ट ने बोला है, उनके चीफ जस्टिस ने अपने डिसीजन में, जो आपको साल में एक बार पात्रता परीक्षा बिहार सरकार को बोली है, ये केंद्र को नहीं बोली, बिहार को बोली है, आपको साल में एक बार लेना ही लेना है। सीटेट जो ले रही है वो अलग है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो एनसीटी का कहना है कि शिक्षा ये राज्य स्तर पर या केंद्र स्तर पर साल में एक बार पात्रता परीक्षा लेनी है। आप बिहार में इतना बड़ा बहाली लाने जा रहे हैं और बिना किसी पात्रता परीक्षा के कैसे ये पॉसिबल हो सकता है? और आर टी दो हज़ार नौ में भी यही बात का जिक्र है कि साल में कम से कम एक बार राज्य और केंद्र दोनों के स्तर पर एक बार पात्रता परीक्षा होनी चाहिए। कहाँ है सर ये? ये महत्वाकांक्षी नहीं, ये हमारा संवैधानिक मांग है। हम अपनी संवैधानिक मांग मांगेंगे, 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 और जब तक मांगेंगे तब तक मांगेंगे जब तक हमारा मांग पूरा होना जाए, चाहे उसके हमको, उसके लिए हमको जो करना पड़े।
BTET एग्जाम की आप लोग मांग कर रहे हैं, अगर अभी सातवें चरण से पहले नहीं लिया जाता या सरकार इसको संज्ञान में ही नहीं लेती है तो क्या
हम लोग बस प्रोटेस्ट करेंगे।
अभी आप लोग का क्या है?
अभी हम लोग, अभी हम लोग देखिए फरवरी से विभाग को, मंत्री साहब को और जो अपर मुख्य सचिव थे संजय सर, वहाँ से लेके अभी तक में सबको हमने विज्ञापन दिया है, हर जगह से हमें आश्वासन मिला है। ऐसा नहीं हुआ कभी कि जहाँ से ना मिला है, आश्वासन मिला, यस हम वर्क कर रहे हैं उस पर, ठीक है। और सर आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, पाँचवें चरण से पहले भी BTET हुआ, छठे चरण से भी पहले BTET हुआ, छठे चरण से पहले भी इस तरह BTET नहीं हो रहा था, तो उन लोगों को भी उस समय के अभ्यर्थी को भी हाईकोर्ट का सहारा लेना पड़ा था BTET करवाने के लिए और छठे चरण आने के लिए, जो कि हुआ। और सातवें चरण में भी नहीं हो रहा है जो हम लोग करने जा रहे हैं, जो भी लोग कर रहे हैं। अगर वो संवैधानिक है तो हम भी संवैधानिक है। हाईकोर्ट क्या आपका, आपका क्या कहने का मतलब है सर कि हाईकोर्ट असंवैधानिक स्थल है क्या? नहीं है। और हाईकोर्ट ने साफ साफ बोला है अपने पंद्रह सोलह के जजमेंट में, राज्य सरकार को मस्ट भी, Bihar government must be conduct Bihar TET in in per year, समझे? तो मतलब हाईकोर्ट का सब कहना है कि आप साल में एक बार पात्रता परीक्षा कराइए। कहाँ गया वो हाईकोर्ट का जजमेंट?
नहीं अगर होता है तो कितना नुकसान है?
बहुत ज़्यादा नुकसान है सर। हमारे बहुत सारे भाई हैं, बहन हैं, जिनका जिनका एज एक्सपायर होने जा रहा है। हमारे बहुत सारे गरीब घर के भाई बहन हैं जो या तो लोन लेके पढ़ रहे हैं या तो ब्याज लेके या जब जगह ज़मीन बेच के पढ़ रहे हैं। तो क्या करें, पढ़ना लिखना छोड़ दे, मोदी जी का पकौड़ा बेचना शुरू कर दें? बोलिए अब क्या करें।
तो ये तमाम अभ्यर्थी जो यहाँ पर आपको नजर आएंगे वो BTET एग्जाम जो है उसके आयोजन की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि सातवें चरण की बहाली को लेकर रिक्तियां मांगी गई है, यानी जल्द ही नोटिफिकेशन आ सकता है। इनका साफ कहना है कि नोटिफिकेशन से पहले BTET एग्ज़ाम कंडक्ट कराना चाहिए और ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि छठे चरण में हमने देखा कि कितनी सीटें खाली रह गई, सातवें चरण में भी ऐसा ना हो जाए क्योंकि इनको भरोसा नहीं है कि आठवां चरण कब होगा, उसका कोई गुना भाग नहीं क्योंकि सातवां तो अभी शुरू ही नहीं हुआ। ऐसे में तमाम अभ्यर्थी यहाँ पर बुद्धा स्मृति पार्क के पास एकजुट हुए हैं और इनकी मांग केवल यही है कि सातवें चरण की बहाली से पहले इनके लिए BTET एग्ज़ाम कंडक्ट कराना ज़रूरी है और कराया जाए, इनके लिए ज़रूरी है, इनके परिवार के लिए ज़रूरी है, साथ ही साथ बिहार के शिक्षा के लिए भी ज़रूरी है कि सीटें ना खाली रहे। स्कूल के हालातों का क्या हाल है ये हर कोई बेहतर तरीके से जानता है, किस स्कूल में कितने शिक्षक हैं कितने नहीं हैं हर कोई बेहतर तरीके से जानता है। और बहालियां हो भी रही हैं तो सीटें खाली रह जाइए, क्यों? क्योंकि योग्य शिक्षक नहीं मिल रहे हैं। योग्य शिक्षक कहाँ से मिलेंगे? पात्रता परीक्षा से। पात्रता परीक्षा लीजिएगा नहीं तो फिर योग्य शिक्षक आपको कहाँ से मिलेंगे? तो सरकार को इस पर जरूर एक बार संज्ञान लेना चाहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।